नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepiusayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे एक नए प्रोडक्ट Cardiodoc रस, जो कि AWPL company Asclepius wellness private limited company के द्वारा बनाया गया एक प्रोडक्ट है। इसको हृदय का टॉनिक भी कह सकते हैं। इस सेशन के जरिए हम जानेंगे Cardiodoc रस ये कैसा प्रोडक्ट है, Cardiodoc रस क्या है, इसके कंपोजिशन, इसमें कौन-कौन से तत्व मिलाए गए हैं, इस्तेमाल करने का तरीका, इसे किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है, इसके अलावा सावधानियां और परहेज, मतलब इस्तेमाल करते समय कौन-कौन सी सावधानियां और क्या-क्या परहेज करना है, इन सारी चीज़ों की जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो दोस्तों, अब बात करेंगे Cardiodoc रस क्या है। Cardiodoc रस हृदय का टॉनिक AWPL company के द्वारा बनाया गया एक तरल Ayurvedic product है, जिसका इस्तेमाल हृदय संबंधी समस्याओं से निजात पाने में किया जाता है। किसी भी तरह का हार्ट ब्लॉकेज हो या बॉडी सर्विसिंग का काम हो, ये बहुत ही कारगर प्रोडक्ट है। यदि हम बात करें इस प्रोडक्ट के इंग्रेडिएंट की, इसमें कौन-कौन से तत्व मिलाए गए हैं, तो आप देख सकते हो स्क्रीन पर Cardiodoc रस के कंपोजिशन के नाम एलोवेरा रस, अर्जुन छाल, जटामांसी, अशोक छाल, गूगल का सत है इसमें, दालचीनी है, त्रिफला इत्यादि, इन सभी चीज़ों से मिलाकर ये बनाई गई प्रोडक्ट है। यदि हम बात करें इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने का तरीका और सावधानियों के बारे में, तो इस प्रोडक्ट को महीने के पहले पंद्रह दिन तीन बार लेना है, सुबह में खाली पेट और दोपहर और रात में भोजन करने के एक घंटा के बाद पच्चीस से तीस एम एल इस्तेमाल करना है। पंद्रह दिन बाद इस्तेमाल करने के पंद्रह दिन के बाद बस दो बार लेना है, सुबह के टाइम में खाली पेट और रात के टाइम में खाना खाने के एक घंटा बाद बीस से पच्चीस एम एल। लगातार तीन महीने तक सेवन अवश्य करें। इस प्रोडक्ट को ठंडे और सूखे स्थान पर रखना ज़रूरी है और सूर्य के प्रकाश से बचाकर रखना ज़रूरी है। इसके अलावा इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते समय खट्टे पदार्थ या ठंडे पेय पदार्थ का इस्तेमाल नहीं करना है। तले भुने पदार्थों का भी सेवन न करें। इस प्रोडक्ट के उपयोग करते समय कम से कम चार से छः लीटर तक पानी का इस्तेमाल अवश्य करें। इस्तेमाल करते समय चिकित्सक से भी अवश्य परामर्श ले लें। इस प्रोडक्ट को ओपन करने के बाद तीस दिनों में इस्तेमाल कर लेना आवश्यक है। और एक और महत्वपूर्ण जानकारी है, कोई भी प्रोडक्ट लें, यदि उसमें लीकेज है, टूटा फूटा है, तो उसका इस्तेमाल न करें। तो दोस्तों, जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। इस सेशन के माध्यम से आपको हमने जानकारी दिया Cardiodoc रस क्या है, इसके कौन-कौन से कंपोजिशन है, कैसे इस्तेमाल करना है, इस्तेमाल करते समय क्या-क्या सावधानियां और परहेज हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।